एक रसोई तो होती से सुराल में, जून की गर्मी में पसीने से लटबद पूजा किचन में काम कर रही होती है ए बगवान, इतनी गर्मी में तो इंसान मरवर जाए, उपर से किचन में काम करना, उफ उफ इसी को कमरे से हटवा कर किचन में लगवाना चीए भी इतनी गर्मे में पसीने से लटपत, पूझा काम कर रही थी तबी हॉल से उसे प्रिया की आवाज आती है ओ माई गाड, स्टोर रूम में जाये तो कैसे जाये ममी आदमी हाल देखो मेरा, पसीने से लटपत हो गई हूँ मैं दो मेंट और स्टोर रूम में उती ना तो बेवोश हो जाती अरा तो क्या जरूर थी तुझा स्टोर रूम में जाने की ऐसे तो अपना कमरे से कभी निकलती नहीं तुमारी राजकुमारी और आज जब 47 डिगरी पर पारा है तो क्यों गई थी स्टोर रूम में जहां पर लाइड भी नहीं है गिर पड़ जाती तो हस्पिटल का खर्चा लग जाता आपको तो हस्पिटल के खर्चे के पड़ी है मेरी प्रिया को कुछ हो जाता तो अच्छा बिटा बैठ जा बसे किस काम से गई थी तो अंदर मुझे बोल दिया होता मामी पिछली बार मैं एक शेंपू लेकर आई थी अपने लिए उस शेंपू का नाम ही मैं बूल गई हूँ उसका खाली डिबब मुझे याद भावी ने स्टोर रूम में रख दिया था वही डूणने गई थी मुझे तो लगता है स्टोर रूम में एक एक्जास्ट फैन लगवाना पड़ेगा तब जाकर अंदर का उमस बार आएगा ऐसी बात है तो ठीक है एक एक्जास्ट लगवा देते कमरे में और एक पंखा भी और क्या जरूरत बेकार में पैसे बरबाद करनी की ऐसे भी अभी तुम लोगों ने किचन में एक्जास्ट लगवाया ही था पैसे पेड़ पर उखते है क्या तो किचन का एक्जास्ट वहां से हटवा कर स्टोर रूम में लगवा देते ना पपा फिर तो पैसे बरबाद नहीं होंगे ये सुनते ही पूजा के पसिनी का बहाव दो गुना हो जाता है वो हडबढाती हुई किचन से बहार आती है अरे बहो ये किस तरह नहा कराईए तू अगर टावेल ले जाना भूल गई थी तो मुझे आवास देती मैं तुझे टावेल नहीं देती क्या कोई सौतेली सास थोड़ी ना हूँ मैं तुरे ये पसीना है ममी जी किचन में थी मैं ये मेरे माथे पर लगा आता आपको दिख नहीं रहा क्या आता रोटी बनाने के लिए होता है बिटा चेरे पर लगाने के लिए अब समझ में आया तीस दिन का आटा पचीस दिन में खतम कैसे हो जा रहा है कितनी गर्मी है किचन में ममी जी कि मैं बिना नहाए भी नहा क्या आई हूँ लग रही हूँ उसमें भी आप लोगों को किचन से एक्जास्ट हटवाना है किचन किसी घर का कितना important part होता है ये तो आपसे ज्यादा बहतर कोई नहीं जानता होगा ममी जी फिर भी पता नहीं क्यों इस घर में किसी को किचन की कदर नहीं है पूजा की बात सुनकर दो मिनिट के लिए सभी चुप हो जाते हैं उसकी बाद सुश्मा कहती है अरे बिटा एक काम कर कल के कल तू elektricion और labor को لिया और exhaust किचन से हटवा कर store room में लगवा दे वो क्या है ना बहू अब तू ही समज रसोई में हम जाते कितनी बार है दिन में दो बार वो भी तू जाती है किचन में exhaust रहे ना रहे क्या फर्क पड़ता है वैसे भी exhaust दो बाहर हवा देता है, अंदर थोड़ी न देता है और हाँ बिटाई याद से पंखा भी लगवा देना store room में हाँ, हम, इस घर वालों का कभी कुछ नहीं हो सकता तो कुछ ऐसे थी पूजा की सिसराल वाले जिनने kitchen छोड़ कर हर चीज की कदर थी जिस कारण पूजा बहुत ज्यादा परेशान रहती थी इसी तरह, एक रोज सुश्मा की कुछ सहलिया किटी पाटी के लिए उसके घर आती है घर पर पाटी हो रही हो और घर का गंदा होना तो लाजमी है भई मज़ा आ गया सुश्मा, मज़ा आ गया क्या खाना बनाया है तेरी बहुने क्या फ्रेंच प्राइज, क्या पकोड़े, एक नंबर तेरी बहु ही है जो इतना मना करने के बाद भी इतनी गर्मी में रसोई का काम कर लेती है एक हमारी बहु है जो होली दिवाली में भी घर पर रसोई बनाना नहीं चाहती अरे रसोई तो अनपूर्णा होती है पर वो समझे तब न तु पूजा का बनाया खाना छोड़ कर ये मोमो खा कर देख एक बार मारकेट से मंगवाया मैंने जब सामान बाहर से आही सकता है तो क्यों किचन में जाकर अपना शरिर गलाना इसे तो बेकार में आदत है रसोई में पड़े रहने की सुश्मा की सहलिया तो उसकी घर को अपना पुष्टैनी घर समझ कर गंदा करी रही थी और इसी पीच उसकी एक सहलिका पोता भागती हुए किचन में चला जाता है बच्चा है यहां हौल गंदा करता है उससे अच्छा है कि रसोई में खेलता रहे और कुछ इसी तरह एक एक करकि सारे बच्ची किचन में चले आते हैं कोई किचन के स्लैब पर बैट कर खाना खाने लगता है, कोई जमीन पर, कोई सारे डब्बो को खोल खोल कर उलड़ देता है, तो कोई किचन में ही खा कर उल्टी कर देता है, ये सब देखकर पूजा का कलेजा तो जली रहा था, उपर से अपने सास का ये behavior उसे और परिशान कर रहा था, ये कोई बात हुई, इन आंटियों को जरा भी शर्म नहीं है, इनके घर के बच्चे मेरे घर के किचन को इतना खराब कर रहे हैं, और ये सब आराम से बैठकर कप्पे मारी हैं, सीधा जाकर इनसे बात करनी पड़ीगी, पूजा उठकर हौल में जाती है, और निकित आसे कहती हैं, आंटी जी, आपके पोते ने हमारे किचन में उल्टी कर दी, जरूर किचन की गर्मी ना उसे लगगई होगी, हाई मेरा पोता उल्टी होगी बच्चे को, नई ने आंटी जी गर्मी से नहीं हुई, उससे ज़्यादा खाना खालिया, और उस खाने को किचन मे निकाल दिया यह तो अच्छी बात हुई ना ज्याद आखा करना बच्चे की तब्यत खराब हो जाती है अच्छा वो उस ते एक्स्ट्रा निकाल दिया तेज है तेरा पोता निकिता बहुती गए गुजरे लोग हैं यह जैसी ममी जी वैसे उनकी सहलिया और कितने ड्रामा की बात किसी तरह किटी पाटी ओवर होती है सब अपने अपने घर चले जाते हैं चल चबिली जाडू उठा और काम पर लग जा आज बहुत काम है पूरा घर बिखरा पड़ा है हाँ चबिली और पहले ना मेरा कमरा साफ कर देना पर दिदी आपकी कमरे में तो कोई गया ही नह आपका कमरा तो वैसा कवैसा पड़ा हुआ है तो कमरे में दिन में कम से कम दो बात जाडू तो लगनी चीए ना भावी और उसके बाद मेरे कमरे में जाडू मारते ना अब पैसे देते हैं तो वसूल तो करेंगे और सभी कमरों का कच्रा लेते हुए एक बार में हौल का आद वक्त मिले तो तो एक बार स्टोरूम देख लेना स्टोरूम बड़ा गंदा पड़ा हुआ है मैं कभी कुछ कहती नहीं इसका मतलब यह नहीं कि आप लोग कुछ भी कहेंगे हाद होती है किसी चीज़ की जिस वज़े से घर का खाना बाहर आता है उस जगह की कदर नही की बात करियोगी वही तो इस घर में एक किचिन भी है शायद वो आप सब भूल जाते हैं आपकी दस बारा फ्रेंज और उनके बच्चों के लिए खाना किचिन में बना था ममी जी इसलिए किचिन बड़ा गंदा पड़ा हुआ है और उनके बच्चों ने किचिन की जो दू अवर उनके बाकी काम कप करेगी और आखिर में पता चला है आमारा कमरा बिना साफ किये ही रहा गया नहीं नहीं चाची भाबी ठीक ए रही है पहले में रसोई साफ कर देती है शाम ढ़लने में अभी वक्ते मुझे कोई दिकत नी है बाकी काम भी हो जाएगा आरे तेरा वै और जैसे ही किचन साफ करने की बात आती है, सुशिल कहता है। सब कुछ हो गया हो चबिली तो एक बार ज़रा छट की सीडिया साफ कर दे। दस मिनट बाद चबिली कहती है। दीदी, मेरी जाने का टाइम हो गया है। रसुय में कल साफ कर दे गे है। लगता है इस घर में बस मैं ही हूँ जिसे रसुई की कदर है हद कर दिया आप लोगों ने सच में मुझे भी क्या है रहने दीजिए ना रसुई में चलते रहे के रहे खाते रहे बाहर का खाना आप सब मैं किचन से इंडक्शन अपने कमरे में रख रही हूँ जिस पर सिर्फ और सिर्फ मेरा ही खाना बनेगा और परिशान होकर पूजा भी रसुई को देखना छोड़ दीती है जिससे किसी को कोई भी फर्क नहीं पड़ता अगले सुबह नाश्टे के वाग जा सुशिर नत्थू हलवाई के यहां से समोसे और कचोरिया लिया उसी का नाश्टा कर लेते हैं और ज्यादा रईस बनकर पैसे तुरंट मत देना खाते में लिखवा देना तबी गरमा गरम पराठे लिए पूजा अपने कमरे से बाहर निकलती है और सोफे पर बैठ जाती है पराठे और डेम हम मजा गया नजाने कितनी बार उसी तील को इस्तमाल किया होगा न थूलवाई ने कहां कहां हाथ लगाने के बार मसाले तयार किये होंगे छी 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 मैं तो घर का पॉश्टिक खाना ही खाऊंगी आपको लग रहा है भाबी क्या आपकी ये सब कहने भर से हमें फर्क पड़ेगा नो वे भाबी मैं तो खुद स्विगी करने जा रही हूं कितना भी ओईली खाऊं कितना भी जंक फुड़ खाऊं वैसे भी मनना तो सभी को एक बार है ही न तो फिर क्यों न बाहर का खाकरी मरो है आर इसी तरह दिन बीटते जाते हैं पूजा का किचिन चूहों का अड़ा बन जाता है वहाँ जाले तक लग जाते हैं पर किसी को फर्क नहीं पड़ता अब हफते में कभी एक बार कोई काम पड़ने पर ही कोई रसुई में जाता वरना वो भी नहीं कुछ दिनों बाद एक संडे की सुबह सभी साथ में बैठे हुए गपे मार रहे थे हमारा हॉल ज़रा छोटा पड़ रहा है ने ममे अब आगे जाकर मेरी फैमिली बढ़ेगी तो बच्चे को खेलने के लिए भी तो स्पेस चाहिए मैं सोच रहा था हॉल बढ़ा करवालू मिलकुल सही सोचा भई आपने मैं भी सोच रही थी एक ट्रेड में ले आओ पर उससे लगाओ कहाँ हमारा हॉल तो पहले से ही छोटा है ये रसोई तो हम वैसे भी ज़्यादा इस्तमाल करते हैं रसोई को छोटी कर देते हैं और उसका जो स्पेस है निकाल कर होल में मिला देते हैं पहली बार आपने पूरे जीवन में कोई सटीक बात कही है यही कर बेटा हॉल बड़ा हो जाएगा तो और अच्छा लगेगा आप कुछ दिन में प्रिया के लिए लड़के देखने भी शुरू करेंगे महमानों के बैटने के लिए जगा भी हो जाएगी और बिना देरी किये सुशिल अपने घर में कंस्ट्रक्शन का काम शुरू कर देता है और किचन को छूटा करवा कर उसका हिस्सा हॉल में मिला लेता है यहां दूसरी तरफ सुश्मा प्रिया के लिए लड़के वालों का रिष्टा दिखना शुरू कर देती है मुझे कुछ नहीं पता दीती मुझे कुछ नहीं पता मैं आपकी टिकट सुश्यल जिसे कहकर करवा लेती हूँ और उसकी फोटा आपको वाट्सेप कर रही हूँ कैसे भी करके कल आप यहां आईए अब लड़के वालों के सामने सब कुछ आपको ही संभालना है और अगले ही दिन व्रिंदा अपनी बेहन सुश्मा की घर पहुच जाती है दर्वाजे से अंदर आती ही व्रिंदा देखती है कि किच्चन का फ्रिज हॉल में रखा हुआ है बड़ी गर्मी है बाहर, जरा पानी तो पीलू और व्रिंदा जैसे ही फ्रिज खोलती है देखती है कि फ्रिज के अंदर तो वेफर्स के पैकेट्स पड़े है फ्रिज खराब हो गया थे के सुश्मा जो फ्रिज में ये सब गुजिया, वेफर्स ये सब रखे अरे नई नई दिदी ये बात नहीं है आप ये सब छोड़िये मैं पानी मंगाती हूँ आपके लिए अरे सुशिल जब बाहर से ठंडे पानी के बहुत अले करा अरे बाहर क्यों भेज रही है से रसोई से जाकर पानी ले आएगा इस घर में मेरे अलावा कोई रसोई में पैर रखता ही कहा है मासी जी रसोई में जाने से इनकी इज़त जुखट जाएगी और अब मैं भी किचन में जाओं इतना भी किचन मेरे सिसुराल में बचा का है सिसुराल में रसोई होती तो मैं जरूर जाती पूजा की ऐसी बात सुनकर विंदा शौक्ट हो जाती है और होती भी क्यों न, आखिर ऐसा कौन सा सिसुराल होगा जिसमें रसोई ना हो ऐसे हरान परिशान होने की जरूरत नहीं मौसी जी दो-चार दिन में आपको अंदाजा लग जाएगा कि मैं क्या कह रही थी और अंदाजा तो लगाई था, जब से व्रिंदा आई थी तब से वो देख रही थी चाहे दुपेर का खाना हो या शाम का नाश्ता या फिर रात का खाना सब कुछ बाहर से आ रहा था जब से मैं आई हूँ, रसोई में एक दूद नहीं उबाला किसे ने ऐसे चुले को सुखा नहीं छोड़ते, पूरे दिन में कुछ तो बना लिया हो ता सुश्मा और वैसे भी मैं कोई बाहर की थोड़ी ना हूँ, जो तु बाहर से खाना बार-बार मंगवा कर खिला रही है इतनी भी खातिरतारी मत कर, घर की ही तो बात है जा प्रिया तुही कुछ अच्छा बना कर लिया, कल लड़के वाले भी आने वाले हैं उन्होंने कुछ बोल दिया, तो तुझे कुछ आना तो चाहिए ना किचिन में कौन जाता है मौसी, जिस लाइफ में कुछ ना करना हो, वो लोग किचिन में जाता है जैसे के भाबी, मेरी माने तो मुझे खुल की जीना सिखाया है, रसुई सिर्फ और सिर्फ आपको बान कर रखती है वरुन्दा खुद उठकर किचिन में जाती है, और किचिन की ऐसे हालत देकर समझ जाती है घर की रसुई वो भी इतनी छोटी, और इस हालत में? मैं यूहीं इतनी चीडी-चीडी नहीं रहती मासी जी, इनी कारणों से मैंने अपनी रसुई अपने कमरे में कर ली अब जिस सिसुराल में रसुई की कदर ही ना हो, जहां रसुई को स्टोर रूम से भी कम वाल्यू दी जाती हो, वहां मैं क्या ही बनाओ? मम्मी जी कामवाली को रसुई में जाड़ू पूछा तक नहीं करने देती, ये क्यों करना है, वो क्यों करना है, पराठे क्यों बनने है, दूद क्यों बालना है, अरे भई, किचिन खाना बनाने के लिए होता है, तो वहां खाना तो बनने दो, पर नहीं, यहां तक की हाल का स्पेस बढ़ाने के लिए रसोई तुड़वा कर छोटी कर दी गई ये सुश्मा आज भी ऐसी ही है अपने साथ सभी को इसने खुट जैसा बना लिया है तो फिक्र मत कर बहू अब इन सब को मैं ठीक करूंगी अगली सुबर लड़के वाले प्रिया को देखने आते हैं और वैसे ही गंदे किचन में सुश्मा महमानों के लिए नाश्ता मंगवा कर रख देती है किसी संसकारी लड़की की तरह बार बार प्रिया रसोई में जाती और मार्किट का लाया हुआ नाश्ता खुद का बनाया बता कर बाहर ले आती शर्माइए मत बहन जी ये सब हमारी प्रिया ने ही बनाया है अपने घर का ही खाना है पौश्टी कर तंदुरस्ट पेट भर कर खाईए बिलकुर सही कहा सुश्मा क्या बताओं बहन जी हमारी प्रिया को बच्पन से ही खाना बनाने का बड़ा शौक था रसोई तो इसके लिए घर का सबसे महत्पपुर्ण हिस्सा है इतना साफ रखती है रसोई को कि क्या बताओं सुबह चार बज़े उठकर नहा दोकर सीधा रसोई में चली जाती है अज सुबह से बिचारी इनी तयारों में लगी हुई थी सुबह तीन बज़े उठकर समोसे कचोडियां अफ्राइड राइस पनिय चिली ये सब इसी ने तो बनाया है मैंने तो कितनी बार कहा हलका फुलका नाष्टा बार से मंगवा लेते हैं पर नहीं ये तो राजी नहीं थी जसा रूप वैसा काम बड़ी प्यारी बच्ची है आपकी सुश्मा जी हमें तो आपकी बेटी प्रिया बहुत भागई है अब हडबढाने की क्या बात है उसा जी पहले आप हमारा घर तो देख लीजिए जा प्रिया अपने बनाये हुए ड्राइंग दिखा अंटी जी को और इसी तरह व्रिंदा लड़के वालों को घर दिखाते दिखाते उनकी रसुई में ले जाती है ये भगवान मुझे उल्टी आ रही है इतने गंदे रसुई में खाना बनाया प्रिया ने चूले पर तो न जाने कितनी दिन पुरानी चाय गिरी हुई है और इसी स्टो पर इन्होंने तेल की कडाई भी चड़ा दी उश्या जी मुझे तो लगता है इन लोगों ने बाजार से नाश्टा मंगा कर उसे दुबारा गरम करके हमें पकड़ा लिया तब ही मैं सोचू उस खाने को खाने के बाद मुझे उल्टी क्यों आ रही है इतने अनाजनिक लोग है ये कहीं मुझे फूट पॉईजनिंग ना हो जाए जब घर में माही रसोई को इस तरह रखती हो तो उसकी बेटी से क्या उमीद रखो हमें नहीं करना आपकी घर रिष्टा और ऐसी गंदी रसोई को देखकर लड़के वाले रिष्टा तोड़कर चले जाती है प्रिया का रिष्टा तूटता देखकर सुश्मा की आँखे खुल जाती है और उसे समझ में आज आता है कि इतने दिन तक उस ते क्या गलती की थी हमने तेरे साथ बहुत गलत किया बहु तू हमें कितनी बार कहती थी कि रसोई की इजज़त करो किसीने ठीकी कहा है जिस घर में रसोई की इज़त नहीं होगी वहाँ सब कुछ खराब हो जाएगा और ऐसा ही आज हो गया सुशिल जी कल से ही वापस रसोई जितना बड़ा था उतना बड़ा करवा दे और बहु को रसोई में जिस जिस की जरुरतों उसे फौरन ला कर दे और आखिरकार अपनी बुआ सास के मदद से पूजा की ससुराल में उसकी रसोई बन ही जाती है